Aeronautical engineering एक अच्छी अट्रैक्टिव ब्रांच है, अट्रैक्ट करती है, लेकिन इसका इंडिया के अंदर स्कोप बेटा कम है, ठीक है। तो I will strongly suggest बेटा, अगर तो आप एक ऐसे इंसान हैं जो बहुत ज्यादा पैशनेट हैं कि मुझे यार स्पेस को थोड़ा एक्सप्लोर करना है, या मुझे बड़े-बड़े जहाजों में काम करना है, मुझे बेसिकली जो है basically flying, it is not about कि पायलट बनना है, it is only about कि यार वो जो हमारा जेट्स हैं मुझे वो कैसे बनते हैं, अगर आपको ये फैसिनेट स्ट्रांगली करते हैं बेटा, तब तो आप जरूर इस ब्रांच को कंसिडर करिए बेटा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, और आप रेडी हैं इंडिया से बाहर जाने के लिए। इंडिया के अंदर कंपनीज हैं, मैं ये नहीं कह रहा नहीं है, जैसे हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड है, बट वो गवर्नमेंट कंपनीज है, है ना, और वो इतनी भी ज्यादा मैसिव रिक्रूटमेंट नहीं करती, लिमिटेड सीट्स होती हैं। इसरो में भी आप जा सकते हैं डेफिनेटली, लेकिन इसरो का अलग से एग्जाम होता है, तो आपको अलग से वो एग्जाम देने पड़ेंगे जहां पे कंपटीशन बहुत ज्यादा होता है। तो इंडिया के हिसाब से हमारी उतनी ज्यादा अभी ये नहीं आई, बट यस बच्चों, जब से ये हमारा आजकल ट्रेंड बना है, स्वदेशी ट्रेंड की हमें सब कुछ अपने इंडिया में क्रिएट करना है, अब इंडिया के अंदर फाइटर जेट्स भी बनने स्टार्ट हो गए हैं, है ना, तो ये सब चीजें अब धीरे धीरे उठेंगी। लेकिन इमीडिएटली अगर मैं आपको बताऊं, इसका इंडिया में कंपैरेटिवली स्कोप कम है। मैं पहले ही आपको बता रहा हूं, मेरी एडवाइस रहती है बच्चों को बच्चे के सेंट्रिक, ठीक है, तो कोई बुरा मत मानना कि सर आप ऐसे बोल देते हो आगे, बट हाँ जो सत्य है मैं आपको वो बता रहा हूं। अगर बाहर जाने के लिए रेडी हो, हाँ, और अगर तुम्हें इंडिया में एक अच्छे कॉलेज से ये मिलती है तो फिर बेटा डेफिनेटली आपको यहाँ पे जाना चाहिए। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आप आईआईटी बॉम्बे से करते हैं तो आईआईटी बॉम्बे में एरोनॉटिकल इंजीनियर्स को रिक्रूट करने के लिए बोइंग आती है। आपको पता है ना कि बोइंग जो है वो सबसे बड़ा हमारा एयरक्राफ्ट कैरियर है ना, सबसे बोइंग जो है सबसे बड़ी जो हमारी ड्रीम लाइनर जो कंपनीज हैं, ये जो बड़ी बड़ी कंपनीज हैं जो बड़े बड़े जंबो जेट्स बनाती हैं, ये हमारी आईआईटी बॉम्बे से एरोनॉटिकल इंजीनियर्स को रिक्रूट करती है। तो डेफिनेटली अच्छे कॉलेज से करोगे तो फिर तो कोई टेंशन ही नहीं है। बट हाँ, अगर एवरेज कॉलेज से कहीं जाके कर रहे हो तो फिर तो बिल्कुल भी मत करो, ठीक है ना। अच्छे कॉलेज में मिल रही है तो जरूर कर सकते हो, और एवरेज कॉलेज है तो बिल्कुल मत करो, this I will strongly suggest. और साथ ही साथ बच्चों अगर मैं आपको बताऊं, यहाँ पे आपको बहुत सारी जो जॉब प्रोफाइल्स रहती हैं एरोनॉटिकल इंजीनियर्स की, है ना। एक तो आप एयरलाइंस के अंदर जा सकते हैं, जैसे मैंने आपको बोला बोइंग आती है आपकी, और यहाँ पे बेटा फ्लाइंग क्लब्स होते हैं, प्राइवेट एयरलाइंस होती हैं, government on air services, aircraft manufacturers, defence में जा सकते हो, एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एस्टेब्लिशमेंट में जा सकते हो, डिपार्टमेंट ऑफ सिविल एविएशन में जा सकते हो, डिफेंस सर्विस में जा सकते हो। तो मतलब ऑप्शन है, बट यस अकॉर्डिंगली वाइजली अगर आप अपना आपको लगता है कि यार हाँ यार मेरा इंटरेस्ट है तो आप उसको तरफ जाइए, बट अगर इंटरेस्ट नहीं है और इंडिया से भी बाहर नहीं जाना चाहते तो बिल्कुल भी बेटा फिर आप उस केस में इस ब्रांच को चूज मत करें, ठीक है जी। बाकी अच्छे कॉलेज से करोगे तो उसकी वैल्यू हमेशा बच्चों रहनी रहनी है, उसके अंदर कोई सेकंड थॉट आपको नहीं रखना। आगे बढ़ेंगे बच्चों, हमारे सब्जेक्ट्स की अगर बात बताऊं, ये सारे सब्जेक्ट्स हैं, आप इन सब्जेक्ट्स को पढ़िए। इसके अंदर बेटा फ्लूइड डायनामिक्स का बहुत ज्यादा रोल रहता है, आपको शायद पता होगा जितने भी हमारे जेट्स होते हैं वो सारे के सारे जो ऑपरेट होते हैं वो फ्लूइड मैकेनिज्म के बेस पे होते हैं, है ना। जो भी पायलट वहां पे जो भी प्रेस करता है वो सारा फ्लूइड्स होते हैं जिसकी वजह से आप अपने पूरे एयरक्राफ्ट को कंट्रोल कर सकते हैं, है ना। तो एरोडायनामिक्स हो गया, फ्लाइट डायनामिक्स हो गया, ये सारा बेसिकली जो फ्लूइड मैकेनिक्स वाला जो पार्ट है उसके अंदर काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग लेवल पे आपका इम्बाइब्ड रहता है।